नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नेहा जैस्वाल और मेरे चैनल नेहा श्टीप्स और श्टोरिज पर आपका स्वागत है बड़े वुजुर्गो द्वारा बताई गई बहुत ध्यान देने योग्य जरूरी बाते नमबर एक खाने के साथ हमेशा दही या छाच जरूर लेनी चाहिए नमबर दो औरतों को अपने अंडर गार्मेंट्स हर छे महीने में बदलते रहना चाहिए इससे वक कैंसर जैसी खतरनाथ बिमारियों से बची रहेंगी और ऐसा करने से वह और भी बिमारियों से बचे रहेंगी नमबर तीन जब भी आप बाहर से आएं तो अपना चेहरा जरूद होएं इसने धूल, मिट्टी और पॉलीशन से चेहरा बचा रहेगा जिससे चेहरे पर जल्दी से जूरियां, जाईयां और काले धब्बे नहीं आएंगे नमबर चार हमेशा कोसिस करनी चाहिए कि सुरियोदर से पहले बिस्तर छोड़ दे ऐसा करने से आपके अंदर नीत नकरात्मक उजा कम होती है और जो जीवन में सफलता पाने के लिए जरूरी है नमबर पांच दिमाग में हमेशा सकारात्मक सोच रखनी चाहिए, कभी भी नकरात्मक सोच नहीं लानी चाहिए नमबर छे रात को सोते वक्त कभी भी बूरी चीज याद नहीं करने चाहिए, इससे नेंद असानी से आ जाती है नमबर साथ एलेवेरा का गूदा आटे में मिला कर रोटी बना कर खाने से आश्चर या चकित फैदे मिलते हैं या हमारे जोडों के दर्द, हड़ियों की परिसानी, खून का साथ करना, घुटनों का दर्द, कमर दर्द, इन सम में बहुत ही ज़्यादा फैदे मंद है इसलिए जो बच्चे नहीं खाते हैं, उनको आप आटे में मिला कर रोटी बना कर दे सकते हैं अगर आप सरीर में कम जोड़ी महसूस कर रहे हैं या बार बार बीमार पढ़ रहे हैं, तो रात में सोने से पहले, दूद में चूहाड़े उबाल कर खाले, इससे सारी कम जोड़ी दूर होगी और इमिनीटी भी बढ़ेगी और जो बार-बार बीमार होते हैं वो बार-बार बीमार नहीं होंगे नमबर 9 जो औरतें सुबह उठते ही निम्बू पानी का सेवन करती हैं तो उनके चेहरे पर निखार आने लगता है साथ ही मोटापा भी कम होने लगता है और वो कई बीमारियों से बची राती है क्योंकि निमू में विटामी C की प्रचूर मात्रा पाई जाती है जो सरी से एक्ष्टा फैट को कम करता है और चेहरे पर निखार लाता है अगर हम पानी को उबाल कर पीते हैं तो इससे हम कई भी मारियों से बस सकते हैं चोटी हरड को पीस कर छालो पर लगाने से छाली जल्दी ठीक हो जाते हैं गाय के दूद में एक चमस सूधगी डाल कर और मिस्री मिला कर पी ले इससे कमजोडी दूर होगी नमबर तेरा हमेशा भोजन करने के दो घंटे बात सोना चाहिए इससे हमने जो खाया है वो सारा हजम हो जाता है और नेंड अच्छी आती है नमबर 14 हमको हमेशा नाकून काट कर रखने चाहिए नहीं तो नाकूने में इकठा होने वाला मेल हमारे पेड में जाके नुकसान करेगा नमबर 15 कभी भी सुर्यास्त के बाद दही नहीं खाना चाहिए दही खाने का सही समय सुबह और दोपहर का होता है 16. हमें cold drinks कभी नहीं पीनी चाहिए इनमें हानिकारक तत्तु होते हैं जो सरीर को नुकसान पहुंचाते हैं इसलिए अच्छा है कि घर पे ही निम्बू पानी या ठंडाई बना कर पीने 17. पानी को कभी भी उपर से नहीं पीना चाहिए पानी हमेसा मुँ लगा कर ही पीना चाहिए और थोड़ा थोड़ा करके पीना चाहिए घड़े होके पानी पीने से गुटने और किड्नी खराब हो सकते हैं 18. रोजाना एक गलास पानी में एक चम सीव का सिरका और एक चम सहद मिला कर पीने से लीवर की कमजोड़ी और गर्मी दूर होती है और इस दिल लीवर को ताकत मिलती है 19. अगर आपको भूख कम लगती है तो टमाटर में सेंधा नमक डाल कर खा ले इससे आपकी भूख खुल जाएगे 20. जिनके बाल कम है उनको रात में सोते वाग चने की डाल का पानी लगाना चाहिए 21. करेला, मूली, मेथी जैसी कड़ी सबजिया खाने से खुन साफ होता है 22. जिनके बाल अधिक जड़ते हैं या तूटते हैं तो उनको तामबे के लोटे में भरा पानी पीना चाहिए 22. साम को लोटे में पानी भर के रख दें फिर सुबह उस पानी को पी ले ऐसा रोज करना है इससे आपको कई बीमारियों में फैदा मिलेगा 23. गर्वाती महिलाओं के जब पैरों में सूजन आ जाती है तो उनके पैरों में तक्ये लगा कर सोना चाहिए जिससे उनको आराम मिलेगा 24. जब बच्चे पढ़ने बैठें तो उनके पास चॉकलेट रखें ऐसा माना जाता है कि जब बच्चे चॉकलेट खाते हैं तो उनको अच्छा याद होता है 25. यदि आपको बुखार नहीं जा रहा है तो हींग को पानी में मिक्स करके माथे पर लेप लगाने से बुखार में फैदा होता है 26. आपको कबज की सिकायत रहती है तो एक हफ़ते तक रोज मुंगफली खाए ऐसा करने से मुंगफली के पौश्टिक तत्तों आपके पेट की परिसानी को दूर कर देंगे 27. ताजा पानी लेकर उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला कर पी जाए इससे बलगम और दमा दूर होता है 28. कई अध्यनों से ये बात पता चल चुकी है कि दान्त कमजोड होने या धीला पढ़ने की समस्या किसी भी उम्र में हो सकती है 29. दाथ हीलने की परिसानी आफ लोगों में बढ़ती जा रही है तो आज मैं आपको बहुत अच्छा टिप्स बताने जा रही है यह टिप्स आफ फॉलो करें 30. पहला मुव में तेल को भर कर कुल्ला करें इससे मुव में मौझूद हानिकारक पैक्टेरिया नश्ट हो जाते हैं इसके लिए एक चमस तील का तेल या जैतून का तेल या वर्जिन कोकोनायटर आल से पूलिंग करें इसके लिए सुबह ब्रस करने से पहले तेल को मुव में भर कर 15-20 मिनट तक पूलिंग करें फिर तेल को मुझ से बाहर निकाल दे और गरम पानी से कुल्ला करें तेल से कुल्ला करने से दांत ही नहीं सरीर की कई विमारियों में भी फायदा मिलता है दूसरा एक चमच आले का पाडर लें फिर उसे एक कप गुंगुने पानी में मिला कर फुल्ला करें दीन में एक बार करें और इसकी एक घंटे बाद तक आपको कुछ नहीं खाना चाहिए इससे भी हिलते हुए दातों में आपको बहुत फायदा मिलेगा नमबर 29 मूलेठी में सहर मिलाका चुषने से गले का इंफेक्शन और खासी दूर होती है नमबर 30 अद्रक का रस गुंगुना करके जोडों पर हलके हलके हाथों से मालिस करने से जोडों का दर्थ खत्म हो जाता है नमबर 31 सुबह ब्रस करते वाक कोलगेट पर थोड़ा सा बेकिंग सोडा लगा ले ऐसा करने से गंदे दात या पीले दात भी साफ हो जाएंगे इसको हफ्ते में दो बार ही करे नमबर 32 अगर आपको किड्नी ए स्टोन से बचना है तो रोजाना तर वूज खाना चाहिए इ इस सर्दर्दर्द में फायदा मिलेगा साथ ही स्रो मीजिक सुनना चाहिए इससे सर दर्दर्द में आराम मिलेगा। मबर 34 अब कभी भी फlegen नहीं रखनी चाहिए इससे बेर्द सुक जाती है। नमबर 35 जमीन से जब भी उठें तो बीना सहारे की उठें इससे आपके घुटने और पैर मजबूत रहेंगे नमबर 36 कभी भी पानी पीनी के बाद जुकना नहीं चाहिए नमबर 37 रुजाना सर्दिव में सरसो का तेल नाभी में लगाने से हाथ पाव नहीं फड़ते हैं और इससे स्किन ड्राई नहीं होती है नमबर 38 पीली मीटी को पीस कर पानी के साथ लेप बनाए और इस लेप को पेड़ू पर लगाए इससे पिस आप खुल कराती है दोस्तो आपको यह जनकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरू बताएं और अगर आपको यह जरकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेहर जरू करें और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरू दबाए ताकि जब भी मैं कोई ने वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन मिलेगा आपको सबसे पहले ये वीडियो देखने के लिए आपका बहु